अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my YouTube channel. आज हम अपने कज़न के बाल स्ट्रेट करने वाले हैं। ये मेरी कज़न है छोटी राबिया। मैं और इकरा इसके बाल स्ट्रेट करेंगे होम में, मतलब घर पे, क्योंकि सभी क्वारंटाइन में अब घर अपने अपने घरों में हैं, तो ये ईद के लिए अपने बाल स्ट्रेट करवाना चाह रही थी। मैं वीडियो थोड़ा लेट लगा रही हूँ, लेकिन हमने इसके बाल जिस तरह से घर में ही स्ट्रेट किए हैं तो आप देख सकते हैं स्ट्रेट होने के बाद ये कितने सिल्की स्मूथ और स्ट्रेट हो चुके हैं। और आपने अगर इसकी टिप एंड ट्रिक देखनी है तो वीडियो को लास्ट तक देखें, मैं आपको फुल डिटेल बताऊंगी हमने किस तरह से स्टेप बाय स्टेप काम किया। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता दूं आपको। इसके लिए मैंने तो इसके लिए क्यों की ट्यूब्स ली थी, दोनों स्ट्रेटनिंग ट्यूब्स केराटिन ट्रीटमेंट की। और इसके अलावा आपको ये भी बता दूँ ये स्ट्रॉन्ग एंड नॉर्मल दोनों में आता है। स्ट्रॉन्ग से मुराद ये है कि जिनके बहुत ज़्यादा कर्ली बाल हों तो वो स्ट्रॉन्ग ले लें, और जिनके हल्के से फ्रीजी बाल हैं तो वो नॉर्मल ट्यूब ले लें। और इसके लिए हमें फ़ाइन सा इस तरह टेल कॉम चाहिए और एप्लीकेटर चाहिए, यानी एप्लीकेटिंग ब्रश। और सारी ट्यूब जो वन ट्यूब है इन पर मेंशन हुआ हुआ है, ब्लैक वाली जो है ये नंबर वन है और जो वाइट वाली है नंबर टू है। इनके ऊपर बाकायदा लिखा भी हुआ है ये नंबर वन ट्यूब है और वो दूसरी number two. First of all number one tube को हम पूरी को एक बॉल में ले लेंगे। इसमें जितना भी इसका मटेरियल है सारे को हम निकाल लेंगे एक बॉल में, ताकि हम इसको इजीली लगा सकें। बार बार ट्यूब से निकाल के लगाना थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसलिए हमने बॉल में निकाल लिया। और स्पेशली कांच का बॉल लीजिएगा क्योंकि इसमें इसका रंग वगैरह कुछ भी नहीं रहता। वैसे तो इसका कोई कलर नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको एहतियात के लिए बताया। अब हम टेलकॉम की हेल्प से ही अपने जो हमारा, जैसे आप कस्टमर के लिए, आपने अपने कस्टमर के करने हैं, जिसी जिस किसी के भी करने हैं या अपने भी करने हैं, तो हाफ सेक्शन कर लें। और यहाँ से हम थोड़े थोड़े से बाल लेके इस तरह से इसमें एप्लीकेटर से की मदद से लगाते रहेंगे। और आप ये याद रखें, आपने तकरीबन दो उंगली के फासले से ही अप्लाई करना स्टार्ट करना है, क्योंकि जड़ों से इसे नहीं लगाते कभी भी। इस बात का आपने बहुत ख़ास ख्याल रखना है कि आपने जड़ों से नहीं लगाना इसको, और लगा के स्ट्रेट करके रखना है। और लगाने से पहले ग्लव्स पहनना मत भूलिएगा। हमने बाल करने के बाद ग्लव्स पहन लिए थे। इकरा ने अप्लाई करना था, मैंने बाल स्ट्रेट करने थे, तो उसने इकरा ने ग्लव्स पहने हैं और मैं बाकी चीज़ों में उसकी उसकी हेल्प कर रही थी। ये देखें यहाँ पे हमने तकरीबन दो उंगली के फासले के बाद से यहाँ से अप्लाई करना स्टार्ट करना है और ये हम अप्लाई कर रहे हैं। और व्यूअर्स आपको ये भी बताती चलूँ, इस क्रीम की स्मेल बहुत गंदी है, यानी आपको किसी ऐसे एरी रूम में बैठना पड़ेगा जहाँ से स्मेल जल्दी निकल जाएगी, जहाँ पे एग्जॉस्ट वगैरह हो या कुछ, ताकि कोई आपको बड़ा आके डांटे ना के घर में आपने गंदी स्मेल कर दी है। अब देखें ब्रश से अप्लाई करने के बाद इस तरह से हम कंघे की मदद से या टेल कॉम की मदद से इस तरह से स्ट्रेट करते जाएंगे कि ये स्ट्रेट हो जाएंगे। इस क्रीम में आप समझ लें कि कोई ग्लू है या कलफ टाइप कुछ चीज़ ऐसी है जिसको कड़क कर देते हैं थोड़ा सा, तो आपने इसको फुल स्ट्रेट कंघे से करते रहना है। और देखें क्रीम भी आती रहती है और सारे बालों में लगती रहती है बार बार। आपने स्लोली स्मूथली इस तरह से करना है, हर स्टेप में इस तरह से करेंगे ताकि सारे बालों पे अच्छे से ही क्रीम अप्लाई हो जाए।
बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हमने इसके बालों को स्ट्रेट किया था और हमें इतना मतलब आइडिया था कि ये हो जाएंगे, लेकिन इतने अच्छे होंगे उसकी हमें ख़ुद को एक्सपेक्टेशन नहीं थी। इवन जो ये बच्ची है, जो कज़न है हमारी, इसको ख़ुद को इतनी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि इतने अच्छे से स्ट्रेट हो जाएंगे, लेकिन हो गए माशाल्लाह से। तो आप लोगों को अगर लगता है आपके लिए ट्रीटमेंट अच्छा है घर बैठे, तो क्या बात है। ये देखें, इस तरह से इजीली हमने बहुत इजीली किया था। इसमें हमें तकरीबन तीन घंटे लगे थे, क्योंकि दो ट्यूब्स हैं, उसको आधे आधे घंटे के टाइमिंग से लगाया हमने। इसको हमने ट्वेंटी मिनट्स लगाया था और जो दूसरी ट्यूब है उसको भी हमने ट्वेंटी मिनट्स लगाना है। लेकिन अब ये जो आप एप्लीकेशन देख रहे हैं फ़र्स्ट ट्यूब की, इसको हमने अप्लाई किया और तकरीबन ट्वेंटी मिनट्स के लिए लगा के छोड़ दिया था। ये फुल पे हम अप्लाई करके आपको दिखा देते हैं, क्योंकि इतनी लंबी वीडियो हो जाएगी लगाते लगाते की, तो मैंने थोड़ा सा क्लिप ट्रिम कर लिया है। ये देखें, ये मैंने फुल हेयर्स पे इस तरह से पूरी पे अप्लाई हो चुकी है। बस सिर्फ हम कंघा कर रहे हैं, उससे ये स्ट्रेट हो जाएंगे और ट्वेंटी मिनट्स बाद हमने इसको वॉश करना है। व्यूअर्स, ये देखें, फुल अप्लाई होने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है और फुल हेयर्स पे क्रीम लगी हुई है। ट्वेंटी मिनट्स का वेट करेंगे हम और उसके बाद हेयर वॉश कर देंगे। ट्वेंटी मिनट का वेट करने के बाद हमने बालों को वॉश कर लिया है और ये इस तरह से गीले हैं। हम फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रायर से इसे ड्राई करेंगे और उसके बाद स्ट्रेटनर से इसे स्ट्रेट करना है। फिर उसके बाद ही हम दूसरी क्रीम अप्लाई करेंगे। गीले गीले बालों में सेकंड क्रीम बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करनी, उस तरह से आपका अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। ये देखें, अभी ये गीले हैं, बिल्कुल बैठे हम वॉश करके आ चुके हैं। मेरे बिल्ले की आवाज़ को इग्नोर कीजिएगा। ये देखें, हमने ड्राई करके बालों को इस तरह से स्ट्रेट करना।
मामा मामा।
जी जी ठीक है, ये हमने ड्राई कर लिया। अब हम इसे स्ट्रेट करेंगे। स्ट्रेट करके दिखाते हैं आपको। थोड़े थोड़े से बालों के सेक्शन लेने हैं आपने और बालों को स्ट्रेट करना स्टार्ट करना है। पहले आपने प्री हीट कर लेना है स्ट्रेटनर को, उससे ज़रा अच्छे से हो जाएंगे। टेल को हम आप साथ में रखें तो ज़्यादा बेहतर है, या ब्रश ले लें, उससे ये होता है आपके बाल खुले रहते हैं और अच्छे से स्ट्रेट हो जाते हैं। ये हम आपको फुल पे करके दिखाते हैं, फुल हेयर्स पे स्ट्रेट। स्ट्रेट करने वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने बहुत अच्छे से स्ट्रेट करने हैं। हम अपने बाल खुद इस तरह से स्ट्रेट नहीं कर सकते, इसलिए आप किसी की हेल्प ले लें, अपनी सिस्टर की या किसी कज़न की। क्रीम अप्लाई करना भी खुद से इतने इजीली नहीं होगा, तो आप हेल्प लाजमी ले लीजिएगा। या आप ये क्रीम्स ऑर्डर कर लें, आपको दराज से भी मिल जाएगी। हमने ये दराज से ही ऑर्डर करवाई थी।
स्ट्रेट करने के बाद लुक कुछ इस तरह से लग रही है, सिंपल से स्ट्रेट हुए हैं अभी ये, इतने सिल्की नहीं लग रहे। सेकंड क्रीम के बाद बहुत ही ज़्यादा सिल्की हो गए थे। सेकंड केराटिन स्ट्रेटनिंग ट्रीटमेंट है ये रिबॉन्डिंग सिस्टम की, तो बहुत ही ज़बरदस्त है ये। अब ये हमने एक बॉल में निकाल लेनी है दोबारा से और इसे हम अप्लाई करना स्टार्ट कर देंगे। अब हमने जिस तरह से फर्स्ट क्रीम अप्लाई की थी सेक्शंस करके, हाफ सेक्शन करके, इसी तरह से सेकंड क्रीम भी अप्लाई करेंगे। घर में इस तरह के काम करने से आपको कंफर्टेबल भी रहेगा कि आप घर में हैं। पार्लर में तो क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, फिर हमारे भाई वगैरह भी बोलते हैं कि इतनी देर लगा दी, हम नहीं लेने आ रहे ये वो, तो थोड़ा इशू होता है। तो घर में ज़रा हम ये कंफर्टेबली कर सकते हैं। सिर्फ मैंने आपको ट्यूब्स का बता दिया है, आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। और ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स का आपने टाइम देना। अगर आपको लग रहा है कि ट्वेंटी मिनट्स इनफ नहीं है, थोड़ा आप ज़्यादा टाइम भी दे सकते हैं, थर्टी मिनट भी दे सकते हैं अगर आपको लगता है आपके बाल ज़्यादा फ्रीजी हैं तो। लेकिन कोशिश कीजिए सिर्फ ट्वेंटी मिनट्स दें, पूरे बालों पे लगा लें और फिर ट्वेंटी मिनट्स टाइम दे दें। बालों को आप चेक कर सकते हैं हाथ की मदद से लगा के कि अगर वो सॉफ्ट से हो गए हैं तो आप देख लीजिए। सेकंड क्रीम भी हमने फुल हेयर्स में अप्लाई कर ली है और अब हम इसे ट्वेंटी मिनट का टाइम दोबारा से देंगे और फिर वॉश करेंगे। इस तरह से अगर आप कंघा या कोई ब्रश वगैरह करते रहें तो बाल स्ट्रेट हो जाते हैं बिल्कुल। दो जनों की हेल्प लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उस तरह काम जल्दी हो जाता है। अब ये देखें, ये इस तरह से धुलने के बाद हमने ड्राई किया है और स्ट्रेट किए हैं बालों को, तो ये लुक कुछ इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट हमें मिला है। अगर आप लोग भी यही रिज़ल्ट लेना चाहते हैं तो आप ये ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों को अपनी वीडियो दिखा के। अगर आप लोगों को भी मेरी वीडियो देख के मज़ा आया हो, अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अपना बहुत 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 ज़्यादा ख्याल रखा करें, दुआ में लाज़मी शामिल रखिएगा मुझे। और कोई आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों के सवालों का जवाब दे के। और आप मज़ीद मेरे चैनल में क्या देखना चाहते हैं हमें वो भी बता सकते हैं, हमें बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों की रिक्वेस्ट को पूरा करके। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।